बहुत सालों से मैं एक शोद के काम में लगा हुआ हूँ कि भारतवासियों ने सबसे पहले शराब कपी तो अब तक मुझे जो प्रमान मिले हैं वो प्रमान कहते हैं कि 1760 के पहले तक किसी भी भारतवासी ने कभी भी शराब नहीं पी पहली बार इस देश में 1760 में शराब पी गई और वो कलकत्ता में पी गई और वहाँ पर एक अंग्रेजी शराब की दुकान पर पहली बार शराब बिकी और भारतवासियों ने पी और उस शराब की दुकान को स्थापित कराया रॉबर्ट कलाइब नाम की एक अंग्रेज ने और उसने जब कंपनी का राज चलता था इस देश में East India Company का तो कानून बनवाया कानून से लाइसंस दिया गया और उस लाइसंस के आधार पर कलकत्ते में पहली शराब की दुकान खुली 1760 में और उस शराब की दुकान पर आकर भारतवासियों ने शराब पीना शुरू किया रोबर्ट कलाइप के समय में जब ये शराब की दुकान खुली और जिस अंग्रेज अधिकारी की पहली नियुकती इस दुकान पर हुई उस अंग्रेज अधिकारी को एक बार लंदन की संसद में बुलाया गया था बयान देने के लिए तो वो अंग्रेज अधिकारी जब लंदन गया संसद में बयान देने के लिए तो उससे पूछा गया कि बताओ तुमारे शराब का धंदा कैसा चल रहा है तो उसने का बहुत अच्छा चल रहा है तो अंग्रेज संसदी समीती के सदस्यों ने का ये तुम क्या बोल रहे हो भारत में शराब का धंदा अच्छा चल रहा है उसने का हाँ बहुत अच्छा चल रहा है तुमारे पहले कैसा चलता था उसने का मेरी शराब की दुकान खुलने के पहले तो कोई शराब पीता ही नहीं था मैं तो पहला आदमी हूँ जिसने कलकत्ता के लोगों को शराब पीना सिखाया तो तुम्हारी दुकान पर लोग आते हैं हाँ आते हैं भीड की भीड आ रही है तो तुमने क्या किया उनको अपनी दुकान पर बुलाने के लिए आकरशित करने के लिए तो उसने एक बात कही संसदी समीती के सामने जो अंग्रेजों की संसद के रिकॉर्ड्स में धर्ज है वो कहता है कि मैंने सबसे पहले मुफत में शराब पिलाई भारतवासियों उसने कहा कि मैंने एक बोट लगा दिया शराब की दुकान के बाहर और उस पे लिख दिया और उसको बांगला भाशा में लिखा पहले अंग्रेजी में फिर बांगला में और उस पर ये लिखा कि यहां मुफत में शराब मिलती है आईए पी जिये आनंद लीजिये ऐसा करके बोट पे लिख दिया तो एक आया उसने चखा फिर दूसरे दिन वो दो को और लेके आया फिर तीसरे दिन तीन को लेके आया तो कहन लगे अब तो मेरे पास ऐसे ग्राहकों की संख्या हो गई है कि जिनको पहले मैंने मुफत में शराब चखाई थी अब वो घर से पैसे चुरा कर लाते हैं और मेरी शराब पी कर वहां से जाते तो अंग्रेजी संसदिय समीती बड़ी खुश हो गई उसने का तुमको तो पुरुषकार मिलना चाहिए तो यहिथा मुझे अगर पुरुषकार देना है तो एक लाइसेंस ओर दे दो दूसरी दुकान में वहीं खुलना चाहता हूं शराब की तो दूसरी दुकान खुल गई, फिर तीसरी खुल गई, फिर चौती खुल गई, एक दिन साड़े तीन सो दुकाने हो गई कलकत्ता में और यह दुकाने बढ़ती नहीं, अंग्रेज इसको बढ़ाते रहे, शराब पीने का कानून बना दिया, कानून में ये लिख दिया, कि अगर कोई बालिग हो गया, तो शराब पीने का अधिकारी हो गया, जब तक वो ना बालिग है, तब तक ना पिये, बालिग हो गया, तो पीने लगे, अब हमारे यहां अंग्रेजों के जमाने में बहस चली, कि भारत में कोई बालिग है, या ना बालिग है, इसकी उमर क्या मानी जाए तो आपको सुनकर हारानी होगी मैं सब को बताना चाहता हूँ कि सालों साल अंग्रेजों ने बालिग होने की उमर 14 साल रखी फिर उसको 16 साल किया फिर आते आते वो 18 साल हो गई माने थोड़े समय तक ये था कि 14 साल के उपर हो जाए तो शराब पी ले तो अंग्रेजों को पूछा गया कि तुमने ये 14 साल कैसे रख दिया तो उनने का हमारे इंग्लेंड में 14 साल में सब शराब पीने लगते हैं तो हमने भारत में भी रख दिया आप जानते हैं इंग्लेंड में 12-14 साल में शराब पीने लगते तो भारत में भी वही उमर उन्होंने रख दी फिर थोड़े दिन बहस होकर 16 साल किया फिर उसको 18 साल कर दिया अब भारत सरकार को क्या करना चाहिए था आजादी मिलने के बाद ये कानून समाप्त कर देना चाहिए था क्योंकि हमारे धर्म में हमारी नियाए विवस्ता में शराब पीना पाप है अधर्म है और सबसे घ्रणित काम है तो ये खतम होना चाहिए था लेकिन भारत सरकार तो काले अंग्रेजों ने चलाई ना उन्होंने क्या किया कि ये शराब के कानून को और ज़्यादा खुला कर दिया और इतना खुला कर दिया कि पहले अंग्रेजों के जमाने जब शराब का कानून बना था ना तो अंग्रेजों उस कानून में एक जगे ये लिखा हुआ था कि भारत में अगर कहीं मंदिर है कहीं मस्जित है तो उसके दूर दूर 500 मीटर तक शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए अंग्रेजों ने कानून में ये लिखा मंदिर है मस्जित है गुरद्वारा है चर्च है कोई धर्मिस्था उससे 500 मीटर दूर तक कोई शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए फिर इसी में अंग्रेजों ने एक और वाक के जोड़ा था कि विद्याले है विश्व विद्याले है कॉलेज है तो उसके दूर दूर 500 मीटर तक शराब की दुकान नहीं होनी चाहिए इन काले अंग्रेज गुर्दवारों के सामने शराब की दुकाने हैं और खाली शराब की ही दुकाने नहीं है उससे जादा और भी घ्रनित काम करने के दूसरे अड़े वहां खोले हुए जुए के अड़े हैं वैशिया वरती के अड़े हैं ये अंग्रेजों का बनाय हुआ कानून है और अंग्र भाज़ार हो गई है और अगर आप बिना लाइसेंस वाली दुकानों को गिनेंगे तो वो एक लाख से जादा है ऋ गाओ गाओ शराब की दुकान खुल रहे हैं अगर आप कलपना करिए एक लाख शराब की Dुकाने तो इसका माणे भारत के हर छे गाओं के बीच में एक शराब की दुकान है अब काले अंग्रेजों की तैयारी चल रही है कि हर गाउं में एक शराब की दुकान होनी चाहिए माने हर गाउं में 6 लाख 30,000 से जादा पूरे भारत में शराब की दुकाने होनी चाहिए सारे देश को शराब में डुबो देना चाहिए और इसकी नीती कई राज्यों में बनकर लागू हो रही है कई राज्यों ने तो यहां तक तै कर लिया है कि गाउं गाउं में ही शराब नहीं मिलेगी वेन चलाएंगे शराब बेचने वाली जैसे मरीजों को ले जाने के लिए चिकित्सा, साहिता, वेन होती है न वैसे शराब बेचने के लिए वेन दिल्ली सरकार का फैसला, राजिस्तान सरकार का फैसला भारत के कई राज्य सरकारें अब वाहन चलाएंगी, मोबाइल वेन चलाएंगी उनमें गाउं गाउं जाकर घरगर जाकर शराब परोसी जाएगी और लोगों को बेची जाएगी हम कैसे कहें भारत स्वतंत्र हो गया अंग्रेजों ने भारतवासियों को शराब में डुबोया तो उनके पीछे स्वार्त था कि भारतवासी नशे के शिकार बने इनको गुलाम बनाया जाए और लूटा जाए अब आजादी के बाद के काले अंग्रेज भी भारतवासियों को शराब में ही डुबोना चाहते है तो कैसे कहें देश स्वतंत्र है